हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Rishabh Ki Pathshala में। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है NEP-2020, यानी कि National Education Policy-2020, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे kvs exam के लिए भी, और ऐसे जर्नल भी हमें अपने एजुकेशन पॉलिसी के बारे में तो पता होना ही चाहिए। ठीक है, एक बात और, आप लोग वीडियोस देख तो रहे हैं बट Like और Subscribe चैनल को नहीं कर रहे हैं, तो एक ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग चैनल को Like और Subscribe जरूर करें। ठीक है, चलिए हम लोग अपना आज का टॉपिक शुरू करते हैं NEP-2020। तो देखिए क्या है NEP-2020। बस ये हमारे की फैक्टर्स हैं, इनको आप बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा। समझ लीजिए कि आपने NEP से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें कवर कर ली। तो हमारा लिखा हुआ है कि universalisation of education from pre school to secondary level with 100% GER in school education by 2030। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये समझिए कि GER क्या होता है। GER का मतलब होगा ग्रॉस, नोट कर लीजिएगा कहीं, gross enrolment, gross enrolment ratio. Okay, gross enrolment ratio कि जितने ल-, बच-, जितने लोग हैं या बच्चे हैं उनमें से कितने लोग सापेक्षतः नामांकित हैं। बात समझ में आ गई, ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो। तो इन्होंने कहा है कि यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन, सार्वभौमिकरण होना चाहिए किसका, एजुकेशन का, from pre school to secondary, from pre school to secondary level. तो मतलब कि प्री स्कूल से सेकेंडरी लेवल के बीच में 100% GER चाहिए, मतलब कि सभी बच्चे स्कूल में इनरोल्ड होने चाहिए। कब तक? 2030 तक। कब तक ये लक्ष्य रखा गया है? 2030, 2030 तक। इतनी बात समझ में आ गई कि पहला की पॉइंट है। सेकंड है GER in higher education to be raised to 50% by 2035। ठीक है, 2035 तक GER किसके लिए? हायर एजुकेशन के लिए। ध्यान दीजिएगा, हायर एजुकेशन के लिए कितना कर देना है? 50% कर देना है। कब तक? 2035 तक। तो याद रखिएगा 2018 में हायर एजुकेशन के लिए ये GER था 26.3%। ओके, कितना था? 26.3%। अब कितना कर देना है? 2035 तक हमारा क्या लक्ष्य रखा गया है? 50% इसे बढ़ाकर कर देना है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा नो रिजिड सेपरेशन, मतलब between academic streams, extra curricular, vocational streams in school. School change करते हैं आप, कोई एकेडमी चेंज कर रहे हैं, स्ट्रीम चेंज करना चाहते हैं, साइंस आर्ट्स, तो आसानी से आप कभी भी कर पाएंगे। जो रिजिड रूल्स हैं वो उस तरीके के रूल्स अब आगे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। इसके बाद है NEP-2020 will bring 2 crore out of school children. पहले आप समझ लो कि आउट ऑफ स्कूल बच्चे क्या होते हैं। आउट ऑफ स्कूल चाइल्ड्स वो होते हैं ऐसे बच्चे जिनका किसी भी स्कूल में इनरोलमेंट नहीं है, किसी भी स्कूल में जिन बच्चों का नामांकन नहीं है वो बच्चे क्या होते हैं, आउट ऑफ स्कूल होते हैं। तो देख लीजिए क्या है, NEP 2020 will bring 2 crore out of school children back into main stream. तो उनको क्या करना है, मेन स्ट्रीम में जोड़ना है, मुख्य धारा में जोड़ना है, यानी कि स्कूल्स में इनरोलमेंट कराना है। क्लियर है बिल्कुल। नेक्स्ट है vocational education to start from class 6। अभी हम लोगों को वोकेशनल एजुकेशन नहीं, व्यवसायिक शिक्षा हमें मिलती है क्लास 11 से। अब हमें कहाँ से मिलेगी, विथ इंटर्नशिप, इंटर्नशिप के साथ क्लास 6 से मिल जाएगी। इतनी बात समझ में आ गई। नेक्स्ट है हमारा new five plus three plus three plus four school curriculum of twelve years of schooling and 3 years of anganwadi and pre schooling. ये स्ट्रक्चर चेंज किया गया है हमारी एजुकेशन का। पहले हमारा जो स्ट्रक्चर था वो स्ट्रक्चर था 10+2, बोलते हैं ना हम लोग स्ट्रक्चर में कि, अ, 10+2 हमारा स्ट्रक्चर है। ओके, अब इसको चेंज करके कर दिया गया है five plus three plus three plus four. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि 5, देखो उसमें आप ये भी ध्यान से देखिए कि इसमें ये भी लिखा हुआ है कि 3 इयर्स ऑफ आंगनबाड़ी या प्री स्कूलिंग, जिसको आप बोलते हैं ना K G, U G, K G, P G, L G, वो व्हाटएवर। तो यहाँ पर क्या है वो कि, अ, 3 इयर्स उसके हो गए और क्लास 1 और क्लास 2 के 2 इयर्स हो गए, कुल मिला के कितने हो गए ये 5 साल का। फिर क्लास 2 तक तो यहाँ आ गए, उसके बाद 3 4 5 यहाँ पे पढ़ी, फिर 6 7 8 इन्होंने ये 3 साल में पढ़ी, और फिर 4 इयर्स जो बचे वो क्या हुए, 9 10 11 और 12। ये स्ट्रक्चर अब नया आया हमारा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी या National Education Policy-2020 में स्ट्रक्चर को बदलकर 10+2 की जगह five plus three plus three plus four कर दिया गया। बहुत ही ज़्यादा इससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा बहुत ही ध्यान से, ठीक। नेक्स्ट है हमारा teaching up to at least grade 5 to be in mother tongue regional language. तो क्लास 5 तक की जो टीचिंग होगी वो किसमें होगी, या तो मदर टंग में होगी, ठीक है, मातृभाषा में, या फिर उनकी रीजनल लैंग्वेज में होगी। किसमें होगी, रीजनल लैंग्वेज में होगी। क्यों? क्योंकि बच्चों की, छोटे बच्चों को क्या होता है कि उनकी ही भाषा में समझ में आता है, तो इसलिए रीजनल लैंग्वेज भी उनको पढ़ाया जाएगा या फिर मदर टंग में पढ़ाया जाएगा। क्लियर है बिल्कुल, ठीक है। तो ये थे हमारे न्यू एजुकेशन पॉलिसी के कुछ इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट टर्म्स, की फैक्टर्स। और अगर आपको पूरा इसका वीडियो देखना है तो आप हमारे नेक्स्ट वीडियो में मिलिएगा, तो मैं आपको पूरा न्यू एजुकेशन पॉलिसी या National Education Policy को डिस्कस कर दूंगा। ओके, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो Like ज़रूर कीजिएगा, सही इन्फॉर्मेशन हो तो उसे share कीजिएगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा Subscribe भी कीजिए। आप लोग Subscribe नहीं कर रहे हैं, चैनल को Subscribe कीजिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।